Hello students, welcome to my channel Com Scholar. इस वीडियो लेक्चर में हम देखिए आज एक नए चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, that is financial statement of companies. देखिए वैसे तो आपने ये चैप्टर देखिए बहुत अच्छे से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा हुआ है, राइट। बट अब एक्चुअली क्या है कि ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आपने जो पढ़ा था वो काफ़ी बेसिक पढ़ा था। अब ग्रेजुएशन लेवल में देखिए उसी को बेस लेके हम थोड़ा एडवांस लेके पढ़ेंगे, जहाँ पर वो टॉपिक है वो कवर होंगे जो आपने अब तक ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में नहीं पढ़े, और अगर पढ़े भी होंगे तो बट उससे भी ज़्यादा आपके एडवांस लेवल होंगे, राइट। बट ये मैं कह सकता हूँ कि ये ये जो चैप्टर आपका काफ़ी स्कोरिंग है। मैं स्कोरिंग इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपका बेस तो ऑलरेडी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में क्लियर हो चुका है। देखिए पी एंड एल स्टेटमेंट जब बनाते हैं आपको पता है कि डेबिट में क्या आता है, क्रेडिट में क्या आता है, बैलेंस शीट में आपको पता ही है। हाँ, बस आपको यह देखना है कि अब जो है बैलेंस शीट का और प्रॉफिट एंड लॉस का जो स्टेटमेंट जो बनती है अब जो है एज पर ए एस थ्री बनती है। तो आपको जो भी ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हैं उसको फॉलो करना होंगे एंड उसी नॉर्म्स के अकॉर्डिंग जो है आपको सारे रिकॉर्डिंग करनी होगी, राइट। यानी कि कौन सा आइटम कहाँ आएगा ये आपको अच्छे से पहले आपको अब, अ, इसको मेमोराइज करना होगा, तभी आप इसको अच्छे से कर पाओगे, otherwise it would be it would be difficult for you, right. देखिए चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले जो है पहले सबसे पहले जो टॉपिक हम पढ़ रहे हैं that is called deferred tax. कि ये आपने वैसे तो कंसेप्ट आपको आई गेस पता होगा what is all about deferred tax, but मैं फिर भी आपको जो है इसके बारे में एक्सप्लेन करूँगा। देखिए Deferred Tax आपके जो हैं दो तरह के टैक्स होते हैं, एक होता है आपका Deferred Tax एसेट और एक होता है आपका Deferred Tax लायबिलिटी, राइट। इन दोनों में क्या डिफरेंस है पहले वो अच्छे से समझना पड़ेगा। देखिए Deferred Tax एसेट का मतलब क्या होता है, देखिए होता क्या है कि बेसिकली जब आप कोई बिजनेस रन कर रहे हो, ठीक है, तब आपके जो है यहाँ पर जो है एक तरह के बेसिकली प्रॉफिट जो है दो तरीके से निकल आते हैं। सर प्रॉफिट दो तरीके से हो सकते हैं। देखिए एक तो वो प्रॉफिट जो आपके बुक्स ऑफ अकाउंट में जो आपने मेंटेन किया है और जो आपने जो है कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग जो है आपने अपना प्रॉफिट जो है वो डिटरमाइन किया होगा, राइट। यानी कि जो नेट प्रॉफिट आपकी जो पी एंड एल स्टेटमेंट जो आता है वो आता है आपका बुक्स ऑफ अकाउंट में, यानी कि एज पर कंपनीज एक्ट 2013 में, राइट। लेकिन एक और जो प्रॉफिट आता है वो आता है आपका इनकम टैक्स लॉ के अकॉर्डिंग, राइट। अब इनमें क्या होता है कि कई बार क्या होता है कुछ प्रोविज़न या कह सकते हो या कुछ बेनिफिट्स जो हैं वो आपको कई बार इनकम टैक्स में मिल जाते हैं, यानी कि आप डिडक्शन ज़्यादा क्लेम कर लेते हो, राइट। कुछ ऐसे एक्सपेंस होते हैं जो आपको इनकम टैक्स में अलाउ करते हैं बट आपको एज पर कंपनी साइड वो अलाउड नहीं होते, या कई बार जो है इनकम टैक्स में आपके ज़्यादा जो है वो एक्सपेंस माने जाते हैं as compare to companies act, ठीक है। तो इस केस में क्या होता है कि जब आप मान लीजिए कि अ, अ, क्या नाम है, अ, जब आपका जो है टैक्स लायबिलिटी जो आपकी जो टैक्स लाइबिलिटी है, अगर मान लीजिए बुक्स ऑफ अकाउंट में ज़्यादा है या फिर बुक्स ऑफ अकाउंट में ज़्यादा है एज़ पर इनकम टैक्स, तो फिर आपकी जो यहाँ पर लाइबिलिटी क्रिएट हो जाती है। ठीक है, सॉरी मैं इसको जो है यहाँ पर लिखना चाहूँगा, ये एक्चुअली यहाँ नहीं आएगा, यहाँ आएगा लाइबिलिटी। यानी कि लाइबिलिटी कब क्रिएट होती है, अगर बुक्स ऑफ अकाउंट जो है वो ज़्यादा है एज़ पर इनकम टैक्स, यानी कि आपकी जो ओवरऑल जो टैक्स लाइबिलिटी है, यानी कि जो आप पेमेंट करने जा रहे हो गवर्नमेंट को, देखिए तो गवर्नमेंट को टैक्स किस पे दोगे, प्रॉफिट पे दोगे। अब सवाल उठता है कौन से प्रॉफिट पे, क्योंकि बुक्स ऑफ अकाउंट के प्रॉफिट अलग आता है और इनकम टैक्स के जब हम प्रोविज़न फॉलो करते हैं तब उसके अकॉर्डिंग जो है प्रॉफिट कुछ और आता है। ठीक है, अगर मान लीजिए अगर आपका जो टैक्स लाइबिलिटी जो है वो ज़्यादा आ रही है, ठीक है, as per books of account, ठीक है, तो फिर उस केस में जो है आपको जो है यहाँ पर क्या बन क्या, क्या बन जाता है आपका Deferred Tax liability, right. And जब आपका जो है बुक्स ऑफ अकाउंट में जो है टैक्स कम आता है as per income tax, right, तो वो क्या बन जाता है आपका D T asset, D T asset, right. तो देखिए ये हो गया आपका डी टी एसेट और ये हो गया आपका डी टी लाइबिलिटी। अब क्वेश्चन आता है कि सर इसको हम ऐसे क्यों बोलते हैं कि ये डी टी एसेट है और डी टी लाइबिलिटी है। देखिए यहाँ पर मतलब क्या है, जहाँ से जहाँ मतलब ज़रा समझिए। देखिए इसमें होता क्या है, जैसे मान लीजिए मैं आपको एक छोटा सा एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाता हूँ। देखिए जैसे मान लीजिए मैं अगर बात करूँ इनकम टैक्स में जब आप पी एंड एल स्टेटमेंट बनाते हो, राइट, अब उसमें डेबिट साइड में देखिए आपके काफ़ी सारे पॉइंट आते हैं, डेप्रिसिएशन भी आता है, आपके पास प्रोविज़न भी आते हैं, ठीक है, काफ़ी चीज़ आती है। अब होता क्या है, मान लीजिए डेप्रिसिएशन जो है आपने जो है यहाँ पर मान लीजिए कि डब्ल्यू डी वी जो है वो फॉलो किया हुआ है और आपने यहाँ पर प्रोविज़न मान लीजिए यहाँ पर जो है टेन परसेंट जो है प्रोविज़न अलाउ किया हुआ है, लेकिन जब आप इनकम टैक्स जो है लॉ फॉलो करते हो तो डेप्रिसिएशन जो यहाँ पर डब्ल्यू डी वी नहीं होता, मान लीजिए वो होता है S L M, right, and provision यहाँ पर मान लीजिए टेन परसेंट है तो यहाँ पर मान लीजिए कि ये होता है सपोज ट्वेंटी परसेंट, राइट। तो उस केस में यहाँ पर बेनिफिट आपको जो है इनकम टैक्स के मिल रहा है मिल रहे हैं, तो उस केस में क्या होगा, आपका जो है प्रॉफिट कम हो जाएगा, आपका जो है प्रॉफिट कम हो जाएगा, और जब प्रॉफिट कम होगा तो आपकी टैक्स आप जो है कम पे करोगे, और जब अगर टैक्स कम पे करोगे तो मीन्स आज तो आप टैक्स कम पे कर रहे हो, लेकिन आने वाले टाइम में आप ज़्यादा टैक्स पे करोगे, तो फिर इसका मतलब क्या हुआ, आपकी लाइबिलिटी बढ़ जाती है, तो उसको बोलते हैं Deferred Tax लाइबिलिटी, और इसका रिवर्स क्या बन जाएगा आपका Deferred Tax एसेट। अच्छा सर आप ये कैसे कह सकते हो कि अभी जो हम टैक्स कम पे कर रहे हैं और आने वाले टाइम में ज़्यादा टैक्स पे करेंगे? देखिए इसको भी मैं थोड़े छोटे से एग्जाम्पल की तरफ समझता हूँ, समझाता हूँ आपको मैं। मान लीजिए मैं एक टॉपिक लेता हूँ जैसे कॉल्ड डेप्रिसिएशन, राइट। अब मान लीजिए कि आ, आपकी जो डेप्रिसिएशन के दो, दो तरीके होते हैं, एक होता है आपका एस एल एम और एक होता है आपका डब्ल्यू डी वी।
डब्ल्यू डी बी मान लीजिए मशीनरी की वैल्यू कितनी है, मान लीजिए एक लाख रुपए की है, राइट। एस एल एम में लग रहा है, मान लीजिए मैं सीधा ले रहा हूँ टेन परसेंट डेप्रिसिएशन, तो एस एल एम लोगे तो एल एस एल एम में डेप्रिसिएशन देखिए फर्स्ट ईयर में कितना होगा, that is ten thousand. Second year में भी कितना होगा, टेन थाउजेंड। थर्ड ईयर में भी कितना होगा, that is ten thousand. Fourth year में टेन थाउजेंड, फिफ्थ ईयर में टेन थाउजेंड। ये होगा एस एल एम बेस में। डब्ल्यू डी में देखिए फर्स्ट ईयर में कितना होगा, that is ten thousand. Second year में देखिए कितना होगा, नाइन थाउजेंड। इसके बाद एट, इसके बाद सेवन, इसके बाद सिक्स, यही होगा, राइट। अब मान लीजिए कि ये जो आपका डब्ल्यू डी बी मेथड है, मान लीजिए ये आपका आ रहा है suppose as per income tax, और ये है आपका मान लीजिए as per books of account यानी कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग हो रहा है, ठीक है। तो पहले साल तो देखिए टैक्स आप कहीं पे भी तो दोनों का सेम ही आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब दूसरे साल की बारी आएगी तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि आपने यहाँ पर जो टैक्स कम पे किया है, सॉरी यहाँ पर जो आपने टैक्स ज़्यादा पे कर दिया, फिर यहाँ पर और ज़्यादा पे करना पड़ रहा है, यहाँ पर और ज़्यादा, यहाँ पर और ज़्यादा, ऐसा भी हो रहा है, ठीक है। तो इस केस में क्या हो रहा है, क्या, क्या हो रहा है आपका, दैट मीन्स जब आपका जो इनकम टैक्स लायबिलिटी अगर आपकी एज पर इनकम टैक्स कम आ रही है, सो दैट मीन्स आपका क्या, क्या कंसेप्ट है आपका, डी टी लायबिलिटी। और जब ये रिवर्स हो जाए तो क्या बनेगा आपका D T asset, D T asset. इसको मान लीजिए मैं एक और एग्जांपल के थ्रू क्वेश्चन कराता हूँ। जैसे मान लीजिए आप इसका फर्स्ट क्वेश्चन ही देखिए, आपको अच्छे से समझ आएगा। मैं क्वेश्चन नंबर वन, वन देखिए यहाँ पर, A limited purchases machine in the beginning of the year costing rupees that is fifteen lakh. The machine has a useful life of three years and the expected scrap value is zero. The company charges depreciation on S L M basis. However, it is eligible for 100% depreciation allowance in the year of purchase as per income tax law. Profit before depreciation and tax is 20 lakh. Now compute and the corporate tax is 30%. तो देखिए ये कौन सा कंसेप्ट आपका, अब आपका ये Deferred Tax का कंसेप्ट आ चुका है। अब सॉल्यूशन दो ध्यान से देखिए। देखिए मैं पहले क्वेश्चन बताता हूँ। देखिए ए लिमिटेड ने मशीन खरीदी है फिफ्टीन लाख की, जिसपे जो है तीन साल के जो है उसकी लाइफ है और स्क्रैप वैल्यू उसकी ज़ीरो होगी आफ्टर थ्री इयर्स। तो कंपनी जो है यहाँ पर जो है यहाँ पर एस एल एम मेथड जो है वो फॉलो कर रही है, यानी कि डेप्रिसिएशन कितना हो जाएगा, fifteen lakh divided by three, that means five lakh per annum. लेकिन इनकम टैक्स के अकॉर्डिंग क्या कहता है, इनकम टैक्स कहता है कि आप जो है हंड्रेड परसेंट डेप्रिसिएशन ले सकते हो कब, in in the year of purchase, right. तो वो ले ही लेगा। अब प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन कितने गिवन आपको, बीस लाख गिवन है, और कॉर्पोरेट टैक्स यानी कि तीस परसेंट। आइए इसको समझते हैं। यहाँ देखिए आ, हम बना रहे हैं that means statement of profit and loss for the three years का, year one, year two, year three. ये मैं निकाल रहा हूँ profit as per books of account, profit as per income tax, right. तो यहाँ पर आप ईयर वन का देखिए ध्यान से, आप profit before depreciation and tax आपको गिवन है दैट इज बीस लाख, बीस लाख। पहले मैं आपको सिर्फ एक साल का समझा रहा हूँ, आप ध्यान से देखिए। फर्स्ट ईयर का डेप्रिसिएशन देखिए, डेप्रिसिएशन देखिए, अगर आप ध्यान से बुक्स ऑफ अकाउंट में क्या लिखा होता है, ये कौन सा मेथड फॉलो कर रहा है, एस एल एम। तो एस एल एम मेथड में क्या होगा, that means fifteen lakh divide by three, ठीक है। तो यानी हर साल डेप्रिसिएशन अमाउंट कितना होगा, दैट इज फाइव लाख। वही मैंने यहाँ पे लिखा हुआ फाइव लाख माइनस कर दिया। लेकिन इनकम टैक्स में लिखा था कि आप हंड्रेड परसेंट डेप्रिसिएशन ले सकते हो in the year of purchase, तो पूरे का पूरा डेप्रिसिएशन यहाँ पर चार्ज कर लिया, राइट। अब प्रॉफिट बिफोर टैक्स कितना हुआ यहाँ पर पंद्रह लाख, यहाँ कितना हुआ पाँच लाख, ठीक है। अब जरा ध्यान सुनिए, यहाँ से कंसेप्ट थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर जब आप इनकम टैक्स पे करने जाओगे, या कॉर्पोरेट टैक्स जब आप पे करने जाओगे, तब आप जो है टैक्स किस पे दोगे, बस सीधी सी बात है, आप तो सीधे सीधा पाँच लाख पे टैक्स दोगे, क्योंकि आपकी इनकम तो पाँच लाख ही है as per income tax law, ठीक है। भाई कॉर्पोरेट टैक्स मतलब एक तरह का आपको इनकम टैक्स होता है, तो सरकार का जो आप टैक्स पे करने जा रहे हो तो उसके अकॉर्डिंग ही चलोगे ना। तो सरकार खुद ही कह रही है कि आपकी कमाई जो है वो पाँच लाख रुपये, तो आप तो उसी अकॉर्डिंग टैक्स दोगे, राइट। तो इसमें मान लीजिए आपका जो टैक्स बनेगा वो कितना बनेगा, थर्टी परसेंट। इसका थर्टी परसेंट कितना हुआ, दैट इज़ डेढ़ लाख रुपये का हो गया, ठीक है, डेढ़ लाख रुपये हो गया। अच्छा, अगर मान लीजिए अगर आप इसके हिसाब से प्रॉफिट देते, इसके हिसाब से प्रॉफिट देते तो आपकी जो है टैक्स लायबिलिटी कितनी बनती सर, वो बनती कुछ मान लीजिए उसकी पंद्रह लाख का तीस परसेंट कितना हुआ, साढ़े चार लाख रुपये, और आप दे कितना रहे हो, डेढ़ लाख रुपये का, तो तीन लाख का आपको बेनिफिट मिल गया। दैट मीन तीन लाख का टैक्स आपको ज़्यादा आपको बाद में पे करना पड़ेगा, अभी नहीं देना, आपको बाद में देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपने सारा डेप्रिसिएशन तो अभी चार्ज कर लिया, अगले साल तो डेप्रिसिएशन आप चार्ज कर नहीं पाओगे, ठीक है। तो उस केस में इसका मतलब आपको आने वाले टाइम में आपको ज़्यादा टैक्स पे करना पड़ेगा। तो इस साल आपने जो तीन, तीन लाख जो अब अभी जो टैक्स कम पे दे रहे हो वो आने वाले टाइम में देना पड़ेगा, तो आपके लिए क्या बनेगी, लायबिलिटी क्रिएट हो जाएगी। तो यहाँ पर, यहाँ पर कंसेप्ट क्या आ गया, Deferred tax liability three lakh, right. तो बस प्रॉफिट बिफोर टैक्स पंद्रह लाख, करंट टैक्स कितना हुआ डेढ़ लाख, और Deferred Tax लायबिलिटी तीन लाख, तो आपका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना हुआ दस लाख पचास हज़ार। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ कंसेप्ट, कंसेप्ट को। Profit before depreciation and tax कितना है बीस लाख, बीस lakh as per income tax as well as as per companies act. Depreciation अगर मैं बुक्स ऑफ अकाउंट यानी कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग करता हूँ तो लिखा होता है S L M method follow करना है, तो पाँच लाख यहाँ पर आ गया। लेकिन इनकम टैक्स फॉलो करता हूँ तो इनकम टैक्स में लिखा हुआ है कि in the year of purchase जो है कंपनी जो है पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट डेप्रिसिएशन चार्ज कर सकती है, तो भी कंपनी ने पूरा पंद्रह लाख ले लिया। अब प्रॉफिट बिफोर टैक्स कितना हुआ यहाँ पर पंद्रह लाख, यहाँ कितना हुआ पाँच लाख। अब आप जब आप टैक्स दोगे तो एज पर इनकम टैक्स के अकॉर्डिंग ही देना होता है।
तो आप टैक्स किस पे दोगे, पाँच लाख पे। पाँच लाख का तीस परसेंट कितना हुआ, डेढ़ लाख। तो आपका करंट टैक्स कितना बन गया, डेढ़ लाख रुपए। लेकिन अगर आप बुक्स ऑफ अकाउंट की तरफ से देते तो आपको चार लाख रुपये, साढ़े चार लाख रुपए का टैक्स देना पड़ता था। यानी आपने तीन लाख रुपए आपने इस साल तो सेव कर लिए, लेकिन आने वाले टाइम आपको देना पड़ेगा, तो आपकी लाइबिलिटी क्रिएट होगी। तो ये क्या बन गया आपका Deferred Tax लायबिलिटी, राइट। अब नेक्स्ट ईयर में आइए, आइए देखिए ईयर टू में क्या हुआ, बीस लाख रुपए प्रॉफिट तो सेम है, यहाँ पर भी यहाँ पर भी। अब डेप्रिसिएशन आपने बुक्स ऑफ अकाउंट में चार्ज कर लिया, लेकिन यहाँ पर अब क्या होगा, नील, यहाँ पर नील होगा। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स कितना होगा यहाँ पर, पंद्रह लाख या बीस लाख, ठीक है। अब अगेन जब आप टैक्स पे करना चाहोगे तो कैसे पे करोगे, एज पर इनकम टैक्स। तो बीस लाख का तीस परसेंट कितना हुआ, छः लाख, तो ये वो मैंने यहाँ लिख दिया। अब मान लीजिए अगर आप पंद्रह लाख पे टैक्स दे रहे होते तो कितना टैक्स देना होता, तो साढ़े चार लाख रुपए का देना होता। तो इसका मतलब इस बार आपको ज़्यादा टैक्स देना पड़ रहा है, तो आपके क्या बनेगा, ये Deferred Tax एसेट एसेट बन गई, तो डेढ़ लाख रुपये आपको ये ऐड करना होगा। आपको आ गया प्रॉफिट बिफोर आफ्टर टैक्स कितना आ गया, sorry that is ten lakh fifty thousand. Same आपको ईयर थ्री में होगा, ईयर थ्री में भी होगा, राइट। तो ये था आपका, आपका जो टॉपिक था that is Deferred Tax asset या फिर Deferred Tax लायबिलिटी क्या होती है। Alright, now moving to the next topic that is EPS. नया topic that is called what is the basic difference between earning per share and diluted earning per share. Again देखिए ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है। देखिए अभी मैं क्या कर रहा हूँ, आपको ये छोटे छोटे पॉइंट्स ना आपको मैं ये सेपरेटली पढ़ाऊँगा, बिकॉज जब हम एक्चुअली जब हम क्वेश्चन करेंगे that is financial statement of companies, तो वहाँ लेंथी लेंथी क्वेश्चन होंगे, तब वहाँ पर जो है ये पॉइंट डिस्कस करने का इतना पॉइंट नहीं, मतलब इतना टाइम नहीं मिलेगा, राइट। तो इसलिए यहाँ पर मैं आप सेपरेट वीडियो लेक्चर में इसको अच्छे से इन डिटेल आपको समझा रहा हूँ। तो देखिए हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, that means what is the basic difference between earning per share and diluted earning per share. जब आप देखिए किसी भी कंपनी की अगर आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट निकालोगे, that is the balance sheet निकालोगे, तो बैलेंस शीट में यहाँ पर जो EPS अगर आप ध्यान से देखोगे तो EPS जो है दो तरीके की होती है। EPS एक तो नॉर्मल बेसिक यानी कि बेसिक EPS और एक होगा आपका Diluted EPS। तो आपको कई बार जो है कंफ्यूजन होता है कि सर इनमें डिफरेंस क्या है, मतलब ऐसा क्या है। देखिए अर्निंग पर शेयर तो आपको पता होगा what is all about earning per share. देखिए नाम से सिस्टम है earning per share, that means company, company आपको हर शेयर पे कितना कमा के दे रही है, that is called earning per share. ठीक है, जैसा मान लीजिए मैं बोलूँ कि प्रॉफिट जो है आपका, मान लीजिए, अ, कहते हैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो भी आ रहा है, मान लीजिए वो मैं बोल रहा हूँ सपोज वो आ रहा है दस लाख रुपए का, ठीक है, और कंपनी के पर शेयर है यानी कि कितने शेयर अभी एट, अ, अ, मतलब जब प्रॉफिट हुआ तो कंपनी के पास आउटस्टैंडिंग शेयर्स कितने हैं, मान लीजिए आउटस्टैंडिंग शेयर कितने हैं, एक लाख रुपए हैं। इसका मतलब क्या है, कंपनी दस ला, एक लाख शेयर पे कंपनी आपको जो है दस लाख रुपए कमा के दे रही है तो EPS कितना होगा, ये दस रुपये हो गया। EPS कितना हो गया, दस रुपये हो गया, ठीक है। अब अगर बात करते हैं that means what is all about diluted diluted EPS. Diluted मतलब क्या, that means after all adjustment. Sir adjustment कौन कौन सी होती है? पहले तो आपको देखिए पता होना चाहिए कि जब आप अर्निंग पर शेयर निकालते हो तो यहाँ पर अर्निंग पर शेयर यानी कि शेयर के यहाँ पर देखिए क्लासेस होती है। That means यहाँ पर आपके इक्विटी शेयर्स भी होते हैं, प्रेफरेंस शेयर्स भी होती है, ठीक है। तो इसमें जब आप यहाँ पर अर्निंग जो लोगे वो लोगे after paying dividend to the preferential holders, ठीक है। मान लीजिए जैसे इसी सेम क्वेश्चन में मान लीजिए दस लाख रुपए के मुनाफा हुआ, अब मान लीजिए दस लाख में से मान लीजिए एक लाख रुपए के तो आपने जो है कंपनी को मतलब उसको जो है प्रेफरेंशियल होल्डर को जो डिविडेंड देना पड़ा, तो वो माइनस कर दीजिए, ठीक है। तो वो कहाँ से जाएगा, वो प्रॉफिट में से जाएगा। इसके बाद मान लीजिए कंपनी ने कोई डिबेंचर्स थे, ठीक है, वो ले रखे थे तो उसका ब्याज भी देना पड़ेगा, तो वो भी देखिए वो भी माइनस करना पड़ेगा। Means after meeting all the expenses सब कुछ वो माइनस करोगे, ठीक है। मैं इसको ये यहाँ पर ठीक है। अब डिवाइडेड बाय मान लीजिए एक लाख रुपए के कंपनी के पास आउटस्टैंडिंग शेयर थे, लेकिन मान लीजिए कि कंपनी ने मीन वाइल यानी कि in the middle of the year company ने क्या करा, बोनस इशू डिक्लेयर कर दिया, ठीक है। कंपनी ने बोनस क्या कर दिया, बोनस इशू डिक्लेयर कर दिया। तो इस केस में यहाँ पर क्या होगा कि आपकी जो यहाँ पर देखो देखो डायल्यूटेड मतलब क्या होता है कि कम होना, कम होना, ठीक है, यानी कि अर्निंग पर शेयर एक तरह से वो कम हो जाती है, बढ़ती नहीं है, उल्टा कम हो जाती है। क्यों? क्योंकि डिनोमिनेटर जो बढ़ जाता है, ठीक है भाई। सीधी से बात है, देखिए बोनस इशू हो गए, राइट इशू होंगे, तो उससे क्या होगा, आपकी जो है वो कैपिटल रेज होगी। मान लीजिए दस हज़ार के जो है बोनस कर दिए, बीस हज़ार के देखिए ईसोप कर दिए, हमने ईसोप अच्छे से पढ़ लिया, या राइट इशू कर दिए, कुछ भी कर लिए, ठीक है। तो उस केस में क्या हुआ, आपका आपका डिनोमिनेटर जो बढ़ता चला जाएगा, राइट। तो जब आप आफ्टर मेकिंग ऑल एडजस्टमेंट लेते हो तो आपकी जो है ओवर Diluted EPS वो कम होती है as as compare to as compare to basic EPS, right. आगे से आपको बेसिक तो समझ आ गया होगा। इसके हम क्वेश्चन करते हैं ताकि आपको बेसिक और अच्छे से क्लैरिटी हो जाए। क्वेश्चन नंबर टू देखिए यहाँ पर, from the following information calculate weighted average number of per year number of equity shares assuming accounting year that is from 1st of April 2022 till 31st of March 2023. आपको देखिए यहाँ पर गिवन है कि फर्स्ट अप्रैल 2022 को कंपनी के पास नंबर ऑफ शेयर इशू कितने थे, 1800। कंपनी ने कोई भी शेयर बायबैक नहीं किया, आउटस्टैंडिंग इतने थे, कोई दिक्कत नहीं है। थर्टी फर्स्ट अगस्त को कंपनी ने क्या करा, एक्स्ट्रा और शेयर एडिशनल शेयर इशू करे, तो टोटल कितना हो गया, that is चौबीस सौ शेयर हो गए। उसके बाद फर्स्ट फेब को कंपनी ने अपने ही शेयर जो है बायबैक कर लिए, कितने तीन सौ, कितने रह गए रिमेनिंग इक्कीस सौ। फिर यानी कि last day of the financial year company ने क्या करा, बैलेंस कितना बचा कंपनी के पास इक्कीस सौ। सर हमें निकालना क्या है यहाँ पर, हमें निकालना है वेटेड एवरेज इक्विटी शेयर हमें निकालना है, it means total number of outstanding equity shares. क्योंकि सीधी सी बात है, EPS में हमें क्या निकालना होता है, जो प्रॉफिट होता है इसको डिवाइड डिवाइड कैसे करते हो, number of outstanding equity shares. तो हम वही निकालने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर कैसे करना है। यहाँ देखिए यहाँ से आंसर नंबर टू मैं सीधी सी बात है, यहाँ देखिए अट्ठारह सौ शेयर थे स्टार्टिंग में अप्रैल से लेकर, उसके बाद देखिए यहाँ पर अगर आप देखोगे इकतीस अगस्त को कंपनी ने एक्स्ट्रा शेयर इशू करे 600, यानी कि ये जो पीरियड है वो कितना हो गया, ये फाइव मंथ्स का हो गया। ये जो पीरियड है अगेन ये कितना हो गया, फाइव मंथ्स का हो गया, राइट। और ये जो पीरियड है ये कितना हो गया, टू मंथ्स का हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करा देखिए यहाँ पर अट्ठारह सौ इंटू में फाइव डिवाइड बाई ट्वेल्व यानी प्रोपोर्शन कर देंगे according to time, same for this and same for this. तो टोटल आपकी जो वेटेड एवरेज आउटस्टैंडिंग जो शेयर्स हो वो कितना होंगे, दैट इज इक्कीस सौ शेयर, राइट। इजी है ये तो। Now moving to question number three, from the following calculate weighted average number of equity shares this in this. First April को ओपनिंग में शेयर्स इतने थे जिसके नॉमिनल वैल्यू कितनी दस रुपये थी और अमाउंट भी पब्लिक ने पे कर दी दस रुपये के हिसाब से। फिर इकतीस मार्च दो हज़ार तीस को क्या हुआ, कंपनी ने एडिशनल शेयर इशू करे, कितने शेयर, छः सौ शेयर्स, जिसकी नॉमिनल प्राइस कितना था, पाँच सौ रुपये था, लेकिन कम लेकिन पब्लिक ने जो पे किया वो कितना करा, पाँच रुपये के हिसाब से पे किया। तो देखिए इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे, ध्यान ध्यान से देखिए। देखिए अप्रैल से लेकर मार्च तक टोटल तो ये बारह महीने ही हो गई, ठीक है। तो यानी कि अट्ठारह सौ तो वो बारह महीने के हिसाब से निकल जाएगा, लेकिन जो छः सौ वाला होगा उसका क्या करेंगे, ध्यान से देखिए। ये तो समझ आ गया। अब यहाँ पर सर छः सौ था तीन सौ कैसे हो गया, मैं सीधी सी बात है यहाँ देखिए, यहाँ पर जो है नॉमिनल वैल्यू जो यहाँ पर वो दस रुपये के हिसाब से थी, लेकिन पब्लिक ने पे करा अब तक पाँच रुपये के हिसाब से, तो आधा हो गया, तो कितना हो गया तीन सौ। और ये कब कब हुआ था ये, सॉरी I guess sorry ये ना सॉरी ये एक्चुअली फर्स्ट फैब होगा, ये इसको फर्स्ट फैब होगा, ये first Feb two thousand twenty twenty three, तो दो महीने के हिसाब से निकल गया, एवरेज होगा ये अट्ठारह सौ पचास शेयर्स, राइट। चलिए now moving to question number four. A company furnishes the, uh, the following information accounting this है for the purpose of calculating diluted earning per share, net profit or loss for the period attributed to uh, equity shareholders and weighted average number of equity shares outstanding during the period should be adjusted for the effect of all dilutive potential equity shares. Number of profit देखिए लास्ट ईयर में कितना था अठारह लाख, करंट ईयर में कितना है साठ lakh. Number of share outstanding till thirty first of March two thousand twenty two, यानी कि लास्ट ईयर कितने थे बीस लाख थे। कंपनी ने फिर क्या करा कि इस साल कंपनी ने बोनस इशू डिक्लेयर करा कितना, two equity share और rupees of each quantity share outstanding, यानी कि कंपनी क्या कर रही है, कंपनी ने क्या करा, कंपनी जो है दो एक्स्ट्रा शेयर दे रही है for holding one share, for holding one share, right.
तो EPS निकालना हमें दोनों के, मतलब बाईस तेईस का। तो देखिए कैसे कैसे करेंगे। EPS जब निकालेंगे तो देखिए यहाँ पर अगर आप नॉर्मल EPS निकाल रहे हो तो यहाँ पर देखिए आपको करंट ईयर का प्रॉफिट कितना गिवन है, साठ लाख। EPS का फॉर्मूला क्या होता है, profit divided by number of share outstanding. तो साठ लाख का तो प्रॉफिट हो गया, डिवाइड बाय बीस लाख प्लस चालीस लाख। सर बीस लाख प्लस चालीस लाख कैसे आया, बीस लाख तो यही हो गया। मैं सर बाकी चालीस लाख कंपनी ने जो है डबल शेयर ऑफर करे ना, तो बीस लाख का ये बोनस कितने हो गए, चालीस लाख। तो बस ये चालीस लाख हो गया, डिवाइड करके आपका EPS कितना हो गया, एक रुपये पर शेयर, राइट। और जब अगर इसको सॉरी ये एडजस्टेड नहीं होंगे, नहीं होगा ये, सॉरी ये है आपका EPS for the year two thousand twenty one twenty two. और ये जो EPS है वो आपका कितना है, two thousand twenty two to two thousand twenty three का है। तो देखिए इसका EPS इस अर्निंग के हिसाब से ये क्या आ गया आपका, इतना आ गया, simple. Question number five, from the following is related to a company for the accounting this. Net profit आपको करंट ईयर गिवन है एक crore, number of share outstanding given है आपको पचास lakh, number of twelve convertible debentures given है आपको हंड्रेड ईच के कितने, नहीं नंबर ऑफ डिबेंचर्स हैं एक lakh. Each debenture is convertible into ten equity shares. Interest expenses for the current year that is twelve lakh, tax related interest expense that is thirty percent. हमें EPS निकालना है एंड Diluted EPS निकालना है। तो EPS का फॉर्मूला देखो सिंपल सिंपल है, कंपनी ने कमाया कितना सर, एक करोड़ रुपए। नंबर ऑफ शेयर आउटस्टैंडिंग अभी कितने हैं, इन नंबर ऑफ शेयर आउटस्टैंडिंग कितने थे अभी हमने देखा दैट इज पचास लाख, ठीक है। तो बस डिवाइड करेंगे आपका EPS कितना आ गया, दो लाख रुपए। अब डायल्यूटेड मतलब क्या, दैट मीन्स आपको क्या करना है, एडजस्टेड एडजस्टेड EPS निकालना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर प्रॉफिट कितना है, पहले प्रॉफिट भी देखिए, देखिए पहले प्रॉफिट एक करोड़ रुपए का था, इसके बाद कंपनी ने जब डिबेंचर इंटरेस्ट पे करना कितना बारह लाख का, और टैक्स कितना पड़ेगा, ये तो इनकम है, ये तो बारह लाख को ऐड करेंगे और एक खर्चा है तीन साल इसको माइनस करेंगे, राइट। तो ये एवरेज प्रॉफिट कितना का आपका, दैट मीन्स एक करोड़ आठ लाख चालीस लाख रुपए। इसके बाद नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स में यहाँ पर देखिए पहले कितने थे, पचास लाख थे। इसके बाद कंपनी ने क्या करा, ये जो डिबेंचर से कितने एक लाख रुपए के थे, तो ये एक लाख को कंपनी ने क्या करा, इंटू टेन करके कंपनी ने इसको कन्वर्ट कर दिया इंटू इक्विटी में। तो अब कितने के दस लाख और हो गए, पहले कितने थे यहाँ पर कंपनी के पास पचास लाख थे, तो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो गए, छः लाख हो गए। तो बस भाई आठ एक करोड़ चालीस लाख आठ लाख चालीस हज़ार डिवाइड बाई आठ लाख, आपका जो है Diluted EPS कितना हो गया, one point eight one, simple है। Now moving to question number six, the following information is available for Ramaiah Limited for the accounting है two thousand twenty one twenty two and twenty two twenty three. Profit दोनों साल का गिवन है। Number of share outstanding prior to the right issue कितने हैं, बारह लाख रुपए, बारह lakh share sorry. Right issue क्या बोल रही company, one one new share for each three outstanding, all right. कितने हैं, दैट इज चार लाख शेयर हैं।
कंपनी ने मतलब बेसिकली राइट इशू करेंगे चार लाख की। राइट इशू का प्राइस कितना है? बाईस रुपये है। और लास्ट डेट टू एक्सरसाइज कितना है? दैट इज़ तीस June two thousand twenty two. Fair value of the one quantity immediately prior to this कितनी है? अट्ठाईस रुपये थी। आपको याद होगा हमने जो है लास्ट जब हम करें दैट इज़ ईसोप, ठीक है, तो वहाँ पर हमने जो है एक कंसेप्ट और पढ़ा था that is called employee purchase plan, employee purchase plan, right. और इसी को हम बोलते हैं that is called right issue. Right issue कर दिए। देखिए इसमें बेसिक कंसेप्ट होता है, अगर आपको याद हो तो हो तो देखिए होता क्या है कि इसमें आपके जो शेयर्स हैं वो क्या करते हैं, वो लॉक इन कर देते हैं। क्या करते थे, लॉक इन करते हैं। दैट मीन्स मान लीजिए लॉक इन का पीरियड suppose five years, right. That means पाँच साल तक आप इन शेयर्स को ले तो सकते हो, पाँच साल तक आप इनको सिर्फ देख सकते हो, लेकिन इन सबको आप सेल ऑफ नहीं कर सकते, आप इनको रिडीम नहीं कर सकते, ठीक है। तो सीधी सी बात है, अगर मान लीजिए आपने पाँच साल पहले इसकी शेयर की वैल्यू सौ रुपये थी, अब इसकी जो लिक्विडिटी ऑब्वियसली जो रुक जाएगी, तो हो सकता है इसका प्राइस जो है वो गिर जाए, हो सकता है नाइन्टी एट हो जाए। तो वही हुआ कि जब राइट इशू किए तो जब आ, क्या नाम है इसका जो है आ, वो अट्ठाईस रुपये के हिसाब से भी करा था, राइट। तो सॉल्यूशन देखिए इसका आप यहाँ पर computation of ex right fair value of the per share के कितने देखिए, देखिए बारह लाख शेयर्स थे इंटू में अट्ठाईस, यहाँ पर ध्यान से देखिए बारह लाख जो शेयर्स थे इंटू में अट्ठाईस कर दिया, ठीक है। ये कब था, ये था प्रायर टू राइट इशू, ठीक है। अब राइट इशू कितने करे, देखिए चार लाख और कर दिए, ठीक है। इसकी वैल्यू कितनी होगी, वो बाईस लाख रुपये से होगी, तो अट्ठाईस इंटू दिस यानी कि prior to right issue, right issue कितने के चार लाख, कितने में बाईस रुपये के हिसाब से, ठीक है। तो डिवाइड बाय किससे करेंगे, नंबर ऑफ शेयर आउटस्टैंडिंग कितना हो गया बारह लाख प्लस चार लाख, तो कितना हो गया EPS, right. Then sorry EPS नहीं आपका, ये आपका फेयर वैल्यू प्राइस है, फेयर वैल्यू, ठीक है ना, फेयर वैल्यू कितना होगा। इसके बाद कंप्यूटेशन ऑफ एडजस्टेड फैक्टर, देखिए एडजस्टेड फैक्टर मतलब क्या यहाँ पर क्या हुआ, देखिए वैसे तो देखा जाए कंपनी प्रायर अट्ठाईस रुपये बेची थी, प्रायर जो है कंपनी किस पे बेची थी, अट्ठाईस रुपये बेच रही थी, और अब कंपनी को कितने में बेचना पड़ा, कंपनी को बेचना पड़ा छब्बीस पॉइंट पाँच के हिसाब से, फेयर वैल्यू इतनी आई है, तो कंपनी को तो ये रिस्क फैक्टर देना पड़ा, that means one point zero six. देखिए मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, कम यहाँ पर लिखा हुआ है कि prior to right issue company की जो है फेयर वैल्यू कितनी थी, वो अट्ठाईस रुपये थी, लेकिन अभी जो हमने निकाला है दैट मीन्स फेयर वैल्यू हमने एवरेज करके निकाल लिया, वो कितना निकाला है ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फाइव, तो कंपनी के लिए तो वो रिस्क फैक्टर हो गया ना, that means one point zero six हो गया वो, ठीक है। अब देखिए EPS निकालने के संगे देखिए प्रॉफिट कितना है कंपनी का, पच्चीस लाख पिछले साल का था, तो पच्चीस lakh divide by number of shares outstanding, that means prior to the right issue कितना है बारह लाख, ठीक है, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे रिस्क फैक्टर से, तो आपका EPS कितना आ गया वन पॉइंट नाइन सेवन। और जब EPS निकालने लेंगे हम बाईस से इसका, तो देखिए प्रॉफिट कितना गिवन है आपको, दैट इज़ चालीस लाख आपको प्रॉफिट गिवन है, ठीक है, चालीस लाख का प्रॉफिट गिवन है। और इसको हमने क्या करा बारह लाख इंटू में रिस्क फैक्टर कितने टाइम के लिए थ्री बाई फाइव से थ्री बाई ट्वेल्व क्यों करा आपने, क्योंकि राइट इशू की डेट कितनी है that is thirty June two thousand twenty two, April May June, पर ये था आपका अप्रैल, जो अप्रैल मई जून तीन महीने थे तो वो कहते हैं prior to the right issue. तो बाकी नौ महीने कितने हो गए आपके, आपके हो गए टोटल ये सोलह लाख शेयर हो गए इतने टाइम फैक्टर के हिसाब से, और आपके EPS कितना आ गया two point six four, right. So ये आज हमने देखिए दो टॉपिक अच्छे से पढ़ लिए, that means what is all about deferred tax asset, deferred tax, deferred tax liability and the EPS and diluted EPS, right. So this is the basic concept. I hope you have understood very well. Thank you.